इस वीडियो में हम लोग जम्मू कश्मीर और Ladakh के जो national parks हैं उसके बारे में डिस्कस करेंगे। उसके सारे एस्पेक्ट को कवर करने की कोशिश करेंगे जो कि हमारे लिए एग्जामिनेशन के लिए इम्पोर्टेंट है, ठीक है। और बेसिकली हम लोग जम जितने भी national parks वगैरह होते हैं उनको एक साथ पढ़ने की कोशिश करते हैं, जिसकी वजह से हम एक भी नहीं तैयार कर पाते। लेकिन हम लोग अब अगर एक एक स्टेट का नेशनल पार्क पढ़ेंगे और उसके सभी डायमेंशन को कवर करते हुए चलेंगे तो हमारा हमारा नेशनल पार्क तैयार भी हो जाएंगे और साथ ही साथ में एग्जामिनेशन में जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं वो अगर पूछे जाते हैं तो हम उसका जवाब भी दे सकते हैं, सही जवाब। देखो, कई बार होता है कि हम पढ़ तो लेते हैं बट वो हमें कंफ्यूजन क्रिएट करता है, इसलिए मैंने आपको जो है एक एक स्टेट का नेशनल पार्क कवर करवाऊंगा और इस वीडियो में हम लोग जम्मू कश्मीर और Ladakh का जो नेशनल पार्क है उसको कवर करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग आते हैं कि इस क्षेत्र में जो एक इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क है वो कौन सा है। तो एक इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क है जिसका नाम है Hemis high altitude national park, ठीक। यानी एक इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क हमें कौन सा मिला, Hemis high altitude national park. ये नेशनल पार्क पहले आप लोग जम्मू कश्मीर में पढ़ते थे, लेकिन जम्मू कश्मीर के डिवीजन के बाद में यानी बाइफर्केशन होने के बाद में अब ये Ladakh के क्षेत्र में पहुंच चुका है। यानी अब इसका क्षेत्र Ladakh के क्षेत्र में आता है, जो कि एक केंद्र शासित प्रदेश है Ladakh, उस क्षेत्र में आता है। तो हम लोगों को ये देखना है कि Hemis high altitude national park की क्या-क्या खास बातें हैं जो कि हमारे एग्जामिनेशन के इम्पोर्ट के पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट है, ठीक है। तो इसमें हम लोग देखते हैं कि कौन-कौन से पॉइंट हैं। पहला पॉइंट आप देखो कि इसमें आपको बताया गया है कि जम्मू कश्मीर से जो Ladakh अलग हुआ है उसका जो पूर्वी हिस्सा है उसके पूर्वी हिस्से में हेमिस हाई नेशनल पार्क स्थित है। तो हेमिस हाई नेशनल पार्क की जो सबसे इंपॉर्टेंट पहला पॉइंट है वो क्या है कि ये पूर्वी Ladakh के क्षेत्र में स्थित है, ये आपको ध्यान में रखना है, पूर्वी Ladakh क्षेत्र में स्थित है। साथ ही साथ में ये भारत का एकमात्र ऐसा नेशनल पार्क है जो कि हिमालय के उत्तर में स्थित है। यानी अगर ये हिमालय रेंज है तो हिमालय रेंज के उत्तर में ये एकमात्र ऐसा नेशनल पार्क है भारत का जो कि स्थित है, और ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। उसके बाद में इसकी अगली खासियत ये है कि ये क्षेत्रफल के अनुसार भारत का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान है। यानी ये क्षेत्रफल के अनुसार सबसे बड़ा नेशनल पार्क या राष्ट्रीय उद्यान है। यानी नेशनल पार्क को हम लोग हिंदी में क्या नाम क्या बोलते हैं, राष्ट्रीय उद्यान। तो भारत का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है, हेमिस हाई नेशनल पार्क या largest national park of India according to the area. Okay, अगला पॉइंट इसमें जो इंपॉर्टेंट है वो है कि ये जो है वो सिंधु नदी के किनारे पर स्थित है। यानी हेमिस हाई नेशनल पार्क जो है वो सिंधु नदी के किनारे पर स्थित है। कई बार एग्जामिनेशन में पूछा गया है कि कौन सा नेशनल पार्क किस नदी के किनारे पर स्थित है, तो आपको यहाँ पर ध्यान रखना है कि ये नेशनल पार्क जो है वो सिंधु नदी के किनारे पर स्थित है। इस नेशनल पार्क में एक जो है वो दर्रा है, या जिसको इंग्लिश में पास कहा जाता है और हिंदी में इसको क्या बोलते हैं, दर्रा।
तो दर्रा या पास, दर्रा बेसिकली एक ऐसा स्ट्रक्चर होता है, एक क्रैक होता है पर्वतों में, एक दरार होती है जिसके माध्यम से कोई व्यक्ति एक पर्वत यानी पर्वत के एक साइड से दूसरे साइड जा सकता है। यानी अगर ये पर्वत है और आपको इधर से इधर की तरफ जाना है, तो अगर मान लीजिए एक पर्वत में यहाँ पे एक दरार है, तो आप इस दरार से होकर के इधर से इधर जा सकते हो। तो यही जो दरार होती है इसी को क्या कहा जाता है, दर्रा, जिसको इस सिंबल से रिप्रेजेंट किया जाता है। ठीक है, तो इस नेशनल पार्क में एक दरार है जिसको गांडाला या कांदाला कहा जाता है, और ये दरार जो है या ये दर्रा जो है ये यहीं पर स्थित एक घाटी है जिसको मरखा घाटी कहा जाता है, उसको लेह से जोड़ता है। यानी जोड़ने का मतलब क्या हुआ कि अगर इधर जो है मरखा घाटी है और इधर लेह है, तो अगर आपको इधर से इधर आना हो तो इसी दर्रा से आना पड़ेगा। तो इसका मतलब यही दर्रा तो मरखा घाटी को और लेह को जोड़ रहा है। तो ये जो दर्रा है इसकी लोकेशन इसी राष्ट्रीय उद्यान में है, यानी इसी नेशनल पार्क में है। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये आपसे एग्जामिनेशन में पूछा जा सकता है। अब उसके बाद में आपको ध्यान रखना है कि यहाँ पे बड़ी मात्रा में snow leopard रहते हैं, यानी जो हिम तेंदुआ होता है जिसको हम लोग snow leopard कहते हैं, वो यहाँ पे बड़ी मात्रा में स्थित हैं, यानी रहते हैं। तो हिम तेंदुआ वहां पर पाए जाते हैं जहां पर बर्फ का क्षेत्र होता है। तो ये एक बर्फीला क्षेत्र है और यहाँ पे हिम तेंदुआ पाया जाता है। यहाँ पे हेमिस मॉनेस्ट्री भी स्थित है, ठीक, ये वर्ल्ड फेमस है। मॉनेस्ट्री का मतलब होता है कि जहाँ पर तिब्बतियन लोग जो है आकर के रख, रहते हैं, ठीक। तो ऐसे कंडीशन में यहाँ पे हेमिस मॉनेस्ट्री जो है वो भी इसी नेशनल पार्क के रीजन में स्थित है। तो ये सारे इंपॉर्टेंट अपने आप में, यानी सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट अपने आप में क्वेश्चन बन सकते हैं और इसको आपको इस पार्क से रिलेटेड पॉइंट के रूप में याद रखना है। अब किसी भी पार्क में आप देखो कि कुछ फ्लोरा पाई जाती है, कुछ फौना। फ्लोरा मतलब होता है जो वृक्षों की प्रजातियां होती हैं, यानी प्लांट किंगडम से रिलेटेड, और फौना का मतलब होता है जो एनिमल किंगडम से रिलेटेड होते हैं। तो फ्लोरा और फौना में हम लोग देखते हैं कि इसमें क्या-क्या इंपॉर्टेंट चीजें पाई जाती हैं, और अक्सर आपसे फौना पूछा जाता है, फ्लोरा बहुत कम पूछा जाता है एग्जामिनेशन में। तो हम देखते हैं कि यहाँ पे कौन-कौन से इंपॉर्टेंट जानवर पाए जाते हैं इस नेशनल पार्क में। तो सबसे इंपॉर्टेंट जानवर जो कि इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे बड़ी मात्रा में पाया जाता है, वो कौन सा है? हिम तेंदुआ, या जिसको हम लोग snow leopard कहते हैं, ठीक है, यानी हिम तेंदुआ या snow leopard. और ये जो हिम तेंदुआ snow leopard है, इसको अगर देखा जाए तो इसकी मात्रा धीरे-धीरे कम हो रही है, यानी इनकी संख्या धीरे-धीरे कम हो रही है। तो जब भी किसी भी जानवर की संख्या कम होती है तो उसको हमें बचाने की आवश्यकता पड़ती है, यानी उसको कंजर्व करने की आवश्यकता पड़ती है। तो कंजर्वेशन हम लोग करते हैं उस जानवर का, और कहीं ना कहीं उसी टाइप के कंजर्वेशन के लिए हम लोग national park, wild life sanctuary और बायोस्फीयर रिजर्व्स वगैरह बनाते हैं। इसी कंजर्वेशन से रिलेटेड एक अंतर्राष्ट्रीय संस्था है और उसका नाम है IUCN, यानी जिसको हम लोग बोलते हैं इंटरनेशनल Union for Conservation of Nature. यानी आईयूसीएन को हम लोग का फुल फॉर्म क्या है? International Union for the Conservation of Nature. ये पूरे विश्व में जानवरों को बचाने के क्षेत्र में एक बड़ा प्रयास करती है और इसके द्वारा एक रेड डेटा बुक जारी किया जाता है। यानी ये क्या करती है? रेड डेटा बुक जारी करती है और रेड डेटा बुक में जितने भी जानवर जिनको कोई ना कोई खतरा होने होता है या जिनकी संख्या कम हो रही है, उनकी एक लिस्ट जारी की जाती है। और लिस्ट की कई सारी कैटेगरी हैं जिसमें critically endangered, endangered, vulnerable, extinct, ठीक है, लीस्ट कंसर्न। तो ये एक इनकी लिस्ट होती है जिसके अकॉर्डिंग कंजर्वेशन को हम लोग जो है वो कंडक्ट करवाते हैं। तो आईयूसीएन की जो रेड डेटा बुक है या जो रेड लिस्ट है उसमें इसको वल्नरेबल की कैटेगरी में डाला गया है, यानी इसको संवेदनशील स्थिति है, यानी अगर इस पर ध्यान नहीं दिया गया तो snow leopard जो है वो एंडेंजर्ड कंडीशन में आ जाएँगे, यानी इनके ऊपर खतरा हो जाएगा। तो ऐसी कंडीशन में आपको ध्यान रखना है कि snow leopard जो है वो इस नेशनल पार्क में पाया जाने वाला एक प्रमुख जो है वो जानवर है। ठीक, अगला जानवर जो इस नेशनल पार्क में पाया जाता है और जो इम्पोर्टेंट है वह है अर्गाली, जिसको हम लोग कहते हैं तिब्बतियन शीप, ठीक है, या इसको ग्रेट तिब्बतियन शीप कहते हैं, यानी भेड़ की एक प्रजाति है ये। और ये भी एक इम्पोर्टेंट जो है जानवर है यहाँ पे और इस क्षेत्र के एक इम्पोर्टेंट जानवर है, तो इसके बारे में आपको ध्यान रखना है। और धीरे-धीरे जो है इनके ऊपर भी खतरा आ रहा है क्योंकि इनका जो फूड रीजन है, यानी जो जहाँ पर ये चरते वगैरह हैं, वो धीरे-धीरे कम होता जा रहा है। तो ऐसी कंडीशन में इनकी मात्रा भी कम हो रही है और इनकी हंटिंग होती है, यानी इनका शिकार हो जाता है, तो इस वजह से इनकी मात्रा धीरे-धीरे कम हो रही है। तो अर्गली या ग्रेट तिब्बतियन शीप है जो है वो भी इस नेशनल पार्क में पाए जाने वाले एक इम्पॉर्टेंट जानवर है, इसको भी आपको ध्यान रखना है। उसके बाद में अगला जो एक इम्पॉर्टेंट जानवर है जो कि इस क्षेत्र में पाया जाता है वो है भरल, जिसको ब्लू शीप भी कहा जाता है। ये भी आप देखो ब्लू शीप यानी भेड़ की एक प्रजाति है, इसको भरल कहते हैं। इसको और भी नाम से जाना जाता है, इसको हेलन शान भी कहा जाता है, इसको ब्लू शीप भी कहा जाता है, इसको Chinese sheep, Chinese blue sheep भी कहा जाता है, इसको हिमालयन ब्लू शीप भी कहा जाता है, या इसको नॉर भी कहा जाता है। यानी इसके बहुत सारे नाम हैं, अलग-अलग नामों से जाना जाता है इसको, Himalayan blue sheep, Chinese blue sheep, nor, ठीक है। तो ये अलग-अलग नाम से हैं। ये जानवर भी इंपॉर्टेंट इस क्षेत्र में पाया जाता है। और ये आईयूसीएन की लिस्ट में अभी कैसे है, लीस्ट कंसर्न है, यानी इस पे ध्यान देने की आवश्यकता है, बट बहुत ज्यादा खतरा इस पे नहीं है, यानी लीस्ट कंसर्न कैटेगरी में इसको डाला गया। तो कई बार एग्जामिनेशन में होता है कि आपसे ऐसे क्वेश्चन बनता है कि इस नेशनल पार्क में कौन सा जानवर पाया जाता है या ये इस नेशनल पार्क किस जानवर के लिए इंपॉर्टेंट है, तो आपको ध्यान रखना है ये पॉइंट। और अगर क्वेश्चन के स्टैंडर्ड को और बढ़ाया गया तो आपको किसी एक नेशनल पार्क का नाम देकर के पूछा जाएगा कि इस नेशनल पार्क में इनमें से कौन-कौन से जानवर पाए जाते हैं और कौन-कौन से जानवर नहीं पाए जाते हैं। तो इस टाइप से जब क्वेश्चन आता है तो आपको ध्यान रखना है कि इंपॉर्टेंट कुछ जानवर हैं जिनको आपको ध्यान रखना है।
अब इसके बाद में अगला जो इंपॉर्टेंट इसमें एक जानवर पाया जाता है जिसको हम लोग कहते हैं शापी, या इसको लद्दाई, लद्दाखी उरियल कहा जाता है, ठीक है। शापी या लद्दाखी उरियल कहा जाता है, जिसको अरकार्स भी कहा जाता है या इसको शापो भी कहा जाता है, ठीक है। यानी शापो या अरकास या शापी या लद्दाखी उरियल कहा जाता है। तो ये एक इंपॉर्टेंट जानवर है। इसकी खासियत ये है कि ये एक ऐसा जानवर है जो भारत में सिर्फ इसी नेशनल पार्क में पाया जाता है, यानी ये सिर्फ कहाँ पे पाया जाता है, हेमिस नेशनल पार्क में पाया जाता है। तो ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि शापी या शापो या अरकास जो वो है वो भारत में सिर्फ हेमिस नेशनल पार्क में पाया जाता है, ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। और आईयूसीएन के लिस्ट में ये वल्नरेबल है, यानी ये वल्नरेबल कैटेगरी में है आईयूसीएन के लिस्ट में। तो ये शापी या लद्दाखी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको ध्यान में रखना है कि ये सिर्फ हेमिस हाई नेशनल पार्क में पाया जाने वाला जानवर है। अब उसके बाद में Ladakh के क्षेत्र में एक नेशनल पार्क पाया जाता है जो कि पहले जम्मू कश्मीर में था, अब Ladakh में आ गया। अब अगला जो नेशनल पार्क है वो है दाचीगाम नेशनल पार्क। ये दाचीगाम नेशनल पार्क जो है ये जम्मू कश्मीर के क्षेत्र में ही स्थित है। दाचीगाम नेशनल पार्क जम्मू कश्मीर के रीजन में स्थित है और इसके कुछ इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स हैं जिसको हम लोगों को कवर करना है। उसको हम देखते हैं कि इसके क्या-क्या इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट हैं। तो आपको यहाँ पे सबसे पहले ये ध्यान रखना है कि दाची वर्ड जो है इसका मतलब जम्मू कश्मीर के क्षेत्र में यानी कश्मीरी भाषा में इसका मतलब होता है दस, और गाम का मतलब होता है गाँव। तो इसका शाब्दिक मतलब जो निकल के आता है वो निकल के आता है दस गाँव। क्लियर? तो दाचीगाम नेशनल पार्क का जो लिटरली मीनिंग है वो होता है टेन विलेजेस, ठीक है, या दस गाँव। और इस नेशनल पार्क को 1981 में डिक्लेयर किया गया, यानी इसको 1981 में as a national park declare किया गया। तो आपको ये पॉइंट ध्यान रखना है कि 1981 में दाचीगाम को राष्ट्रीय उद्यान घोषित किया गया। और ये जाबरवान रेंज है हिमालय की, उस रेंज में लोकेटेड है और वो हिमालय के पश्चिमी क्षेत्र में पाया जाता है। अगर आप हिमालय रीजन को देखो तो ये जम्मू कश्मीर का रीजन, जम्मू कश्मीर के रीजन से लेकर के इधर अरुणाचल के प्रदेश के क्षेत्र तक, यहाँ से लेकर के यहाँ तक हिमालय रेंज फैली हुई है। तो हिमालय रेंज को अगर हम लोग देखते हैं तो हिमालय रेंज का ये वाला हिस्सा जो इधर वाला है, ये किधर हो गया, पूरब की तरफ, तो इसको हिमालय, ईस्टर्न हिमालय कहते हैं या पूर्वी हिमालय। और ये वाला जो हिस्सा है ये पश्चिम की तरफ है, तो इसको हम लोग क्या बोल देते हैं, पश्चिमी हिमालय। तो पश्चिमी हिमालय और पूर्वी हिमालय, तो ऐसी कंडीशन में जो वेस्टर्न हिमालय है उस वेस्टर्न हिमालय यानी पश्चिमी हिमालय का एक एक रेंज है जिसको हम लोग कहते हैं जाबरवान रेंज, और इस जाबरवान रेंज में ही ये स्थित है जो कि श्रीनगर के पास में है। श्रीनगर से जो इसकी दूरी है वो लगभग 22 किलोमीटर है। तो आपको ध्यान रखना है कि वेस्टर्न रीजन में पड़ने वाला ये जो है नेशनल पार्क है जो कि जम्मू कश्मीर के रीजन में पड़ता है।
वेस्टर्न हिमालय में, ठीक। अब दाचीगाम नेशनल पार्क जो है इसमें कौन-कौन से जानवर पाए जाते हैं, ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। और उन सभी जानवरों में जो सबसे इंपॉर्टेंट जानवर है वो है hangul. आप देखो, अगर आप कभी पेपर उठा के देखो तो hangul कई बार एग्जामिनेशन में पूछा जा चुका है और ये आगे भी पूछा जाएगा, ठीक है। तो जम्मू कश्मीर में जो सबसे इंपॉर्टेंट जानवर है वो hangul एक इंपॉर्टेंट जानवर है, इसको आपको ध्यान रखना है। Hangul जो है इसको कश्मीरी स्टैग या कश्मीर स्टैग भी कहा जाता है, ठीक। यानी इसको hangul भी कहते हैं और इसको कश्मीरी स्टैग भी कहा जाता है। और ये जो जानवर है ये आईयूसीएन की लिस्ट में एंडेंजर्ड कैटेगरी में है, यानी ये जो है वो बहुत ज्यादा इसको खतरा है, यानी एंडेंजर्ड कैटेगरी में है। तो ऐसी कंडीशन में इसको बचाने की आवश्यकता क्या है, ज्यादा है। अगर कोई जानवर बहुत ज्यादा खतरे में है तो उसको हमें बचाने की आवश्यकता ज्यादा होती है। तो इसीलिए 1970 की दशक में दो अंतर्राष्ट्रीय संस्था, जिसमें एक आईयूसीएन है और एक डब्ल्यूडब्ल्यूएफ है जिसको वर्ल्ड वाइड फंड कहा जाता है, और एक international union for conservation of nature है, इसके साथ में मिल करके जम्मू कश्मीर सरकार ने प्रोजेक्ट hangul चला करके hangul को बचाने का प्रयास करना स्टार्ट किया। यानी hangul को बचाने के लिए प्रोजेक्ट चलाना स्टार्ट किया गया। तो ऐसी कंडीशन में आपको ध्यान रखना ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। साथ ही साथ में भारत सरकार के द्वारा एक अधिनियम बनाया गया है जिसको wild life wild life protection act कहा जाता है, या जिसको हिंदी में कहा जाता है वन्य जीव संरक्षण अधिनियम। यानी क्या बोलते हैं इसको, वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972। पीसीएस में कई बार ऐसे एक्ट पूछे जाते हैं कि ये एक्ट किस सन में आया है, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है ये एक्ट भी पीसीएस में पूछा गया है। तो वाइल्ड लाइफ संरक्षण वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972 का है और इसी अधिनियम के अंतर्गत हम लोग जानवरों को प्रोटेक्ट करने की बात करते हैं अपने यहाँ पे, ठीक है। इस अधिनियम में कुछ अनुसूचियां बनाई गई हैं जिसमें छह अनुसूची बनाई गई हैं, शेड्यूल one two three four five six, और इन छह अनुसूचियों में जानवरों को कैटेगराइज किया गया है। ऐसे जानवर जिनको बिल्कुल भी नहीं मारा जा सकता उनको शेड्यूल वन में रखा जाता है, ठीक है। तो ऐसे में क्यों रखा जाता है, क्योंकि उनको बचाने की सख्त आवश्यकता होती है। तो हमारे यहाँ पे जो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 है उसके शेड्यूल एक में hangul को शामिल किया गया है, ठीक। और हमारे यहाँ पे जानवरों को बचाने के लिए जो एक्ट है वो जानवरों को बचाने के लिए एक्ट भी कौन सा है, ये वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972। ये आपको ध्यान रखना है कि 1972 ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये एग्जामिनेशन में पूछा जाता है। और hangul आपको यहाँ पे पिक्चर में दिखाई पड़ रही होगी, एक हिरन के प्रजाति का जानवर है, ठीक, कश्मीरी स्टैग। तो आपको ध्यान रखना इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये एग्जामिनेशन में पूछा जा सकता है।
उसके बाद में इस क्षेत्र में और जो एक जानवर इंपॉर्टेंट पाया जाता है उसको हम लोग बोलते हैं कश्मीरी मस्क डियर या मस्क डियर, या इसको रूज कैट भी कहा जाता है। ठीक है, रूज कैट कहा जाता है, ये भी जो है हिरन की एक प्रजाति है। ठीक, अब इसको देखो कि मस्क डियर, मस्क का मतलब होता है कस्तूरी, तो कस्तूरी मृग भी कह सकते हैं इसको हिंदी में। और इसकी जो खासियत है <clears throat> वो ये है कि इसके ये जो दो दांत, ठीक है, आप देखो इसके मुंह में यानी दोनों साइड में ये दो ब्लीड स्ट्रक्चर जो है ये इसका दिख रहा है, और ये इंपॉर्टेंट खासियत है यहाँ पे मस्क डियर का। ये पाई जाती है हिमालय के क्षेत्र में, जो कि नेपाल, भूटान, इंडिया, पाकिस्तान और चाइना के रीजन में पाया जाता है। यानी ये जो हिमालयन बेल्ट है, इस पूरे बेल्ट में ये पाई जाती है और एक इंपॉर्टेंट प्रजाति है। ये आईयूसीएन की लिस्ट में अगर आप देखो तो ये कैसे है, एंडेंजर्ड कैटेगरी में शामिल किया गया इसको। एंडेंजर्ड है इसलिए इंपॉर्टेंट भी है, आपको ध्यान रखना है एंडेंजर्ड है। और ये किस क्षेत्र में पाया जाता है, कई बार ऐसा आता है कि ये जानवर किस क्षेत्र में पाया जाता है, ठीक है, तो ये ध्यान रखना है आपको। मस्क डियर या जिसको रूट कैट भी कहा जाता है, ये हिमालयन क्षेत्र में पाया जाता है, जिसमें भूटान, चाइना, नेपाल, इंडिया, पाकिस्तान का क्षेत्र आता है। इस क्षेत्र में ये बड़ी मात्रा में पाए जाते थे और धीरे धीरे इनकी संख्या कम होती जा रही है, इसलिए इनको आईयूसीएन कैटेगरी में, एंडेंजर्ड कैटेगरी में शामिल किया कर दिया गया है। एक इंपॉर्टेंट जानवर। उसके बाद में यहाँ पे लेपर्ड पाया जाता है। लेपर्ड जिसको हम लोग हिंदी में तेंदुआ कहते हैं। तेंदुआ ऑलमोस्ट इंडिया के मैक्सिमम रीजन में पाया जाता है, इस क्षेत्र में भी पाया जाता है। और ये बिग कैट का एक कैटेगरी है जो कि बहुत पावरफुल होती है, और बिग कैट में जो है ये पेड़ों पर चढ़ सकते हैं। ठीक है, तो आपके ध्यान रखना लेपर्ड या जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, तेंदुआ। इसको आईयूसीएन ने अपनी जो है वो वल्नरेबल कैटेगरी में डाला है, अपनी जो रेड लिस्ट है उसमें वल्नरेबल यानी संवेदनशील कंडीशन में डाला है। और ये बड़ी मात्रा में अफ्रीका और एशिया के क्षेत्र में पाए जाते हैं, जिसमें एशियन सब कॉन्टिनेंट में, जिसमें इंडियन सब कॉन्टिनेंट में ये बड़ी मात्रा में पाए जाते हैं। तो आपको ध्यान रखना है कि लेपर्ड भी यहाँ पे पाए जाते हैं। सबसे पहले हम लोगों ने देखा था कि हेमिसाई नेशनल पार्क में जो snow leopard पाए जाते हैं और यहाँ पे लेपर्ड भी पाए जाते हैं। तो लेपर्ड की वो प्रजाति जो स्नो रीजन में रहती है उसको snow leopard कहते हैं, और जो नॉर्मल कंडीशन में रहते हैं इनको हम लोग नॉर्मल या लेपर्ड के नाम से जानते हैं। ठीक है, तेंदुआ कहते हैं। इस क्षेत्र में एक बिल्ली पाई जाती है, यानी बिल्ली की एक प्रजाति है जो कि तेंदुए की जैसी दिखती है। ठीक है, इसकी साइज वगैरह उतनी नहीं होती, बट इसके जो आप देखो इसके ऊपर जो ये स्पॉट्स हैं, ये स्पॉट्स तेंदुए के जैसे हैं, नॉर्मल जो आप बिल्ली देखते हो उसके जैसे नहीं है। तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, लेपर्ड कैट। जितने भी इस टाइप के जानवर होते हैं जो थोड़े से अल-, अलग नाम होता है या थोड़ा सा डिफरेंट सुनने में लगता है, वो एग्जामिनेशन में पूछ लिया जाता है, कई बार पूछा जाता है। जैसे पीसीएस में देखो आप एक बार क्वेश्चन पूछा गया था कौन सा ऐसा जानवर है जो कि, अ, पानी नहीं पीता, लाइफ टाइम पूरे अपने पानी नहीं पीता, इस टाइप से क्वेश्चन पूछा जाता है। तो आपको ध्यान रखना है कि लेपर्ड कैट एक यहाँ पर पाए जाने वाले एक इंपॉर्टेंट जो है वो वाइल्ड कैट का एग्जाम्पल है, यानी जंगली बिल्ली का एग्जाम्पल है और <clears throat> इस रीजन में पाए जाते हैं। साउथ और साउथ ईस्ट एशिया में पाए जाते हैं। लीस्ट कंसर्न है, इनको लेकर बहुत ज़्यादा भी खतरा नहीं है, बट ये इन पे ध्यान देने की आवश्यकता है। लीस्ट कंसर्न कैटेगरी में इसको डाला गया है। तो ये लेपर्ड कैट, तो आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा लेपर्ड कैट कहाँ पे पाई जाती है, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट। उसके बाद में अगला जो जानवर इस क्षेत्र में पाया जाता है वो हिमालयन ब्लैक बियर, यानी जो काला भालू, हिमालयन क्षेत्र में पाया जाने वाला काला भालू। ये जो ब्लैक बियर है ये इसकी मात्रा बहुत तेजी से कम हुई है, बहुत तेजी से घटी है, तो इसलिए इसको जो है इस पे ध्यान देने की आवश्यकता हुई। और ये इस, इसको हम लोग एशियन ब्लैक बियर के नाम से भी जानते हैं, यानी एशियाई काला भालू भी कहते हैं। ये इंडिया, भूटान, नेपाल, पाकिस्तान और चाइना के रीजन में पाया जाता है और इसको वल्नरेबल कैटेगरी में डाला गया है, यानी आईयूसीएन के द्वारा इसको वल्नरेबल कैटेगरी में डाला गया है। क्यों? क्योंकि ह्यूमन पॉपुलेशन के द्वारा इनका, इनके एरिया का इंक्रोचमेंट हो जा रहा है, इनको कब्जा कर ले रहे हैं लोग। फॉरेस्ट फायर होता है तो उसमें इनकी डेथ हो जाती है या इनका हैबिटाट कम हो जाता है। तो टिम्बर इंडस्ट्री जो है वो पेड़ों को काट लेते हैं, तो पेड़ों को काटने की वजह से, फॉरेस्ट फायर की वजह से या इंसानों के इंक्रोचमेंट की वजह से इनका जो रहने का आवासीय क्षेत्र है, यानी जो इनका हैबिटाट है, वह हैबिटाट धीरे-धीरे कम होता जा रहा है, जिससे इनकी संख्या धीरे-धीरे कम होती जा रही है। तो इसलिए हमें इनकी संख्या को बचाना है, यानी इनकी संख्या को बचाना है और इनको बढ़ाना है, ठीक। तो Himalayan black bear vulnerable category में है आईयूसीएन में। और उसके बाद में यहाँ पर एक जानवर और पाया जाता है जिसको ऑटर कहा जाता है, ठीक। तो इसको आपको ध्यान रखना है कि एक जानवर है जो थोड़ा सा अजीबोगरीब दिख रहा है, ऑटर, वो भी इस क्षेत्र में पाया जाता है, <clears throat> ठीक। ये मांसाहारी जानवर होते हैं, ये आपको दिख रहा हो, यानी एक मांसाहारी जानवर है ऑटर, एक इंपॉर्टेंट है यहाँ पे, इसको ध्यान रखना है। इस क्षेत्र में एक बुलबुल पाई जाती है जो काले कलर की होती है, ठीक है। बेसिकली बुलबुल का कलर काला नहीं होता है, बट इस क्षेत्र में काले कलर की बुलबुल पाई जाती है, यानी ब्लैक बुलबुल। तो इसको आपको ध्यान रखना है कि काली बुलबुल यहाँ पे पक्षी की एक प्रजाति है जो इस क्षेत्र में पाई जाती है। इसको हिमालयन बुलबुल भी कहा जाता है, हिमालयन ब्लैक बुलबुल कहा जाता है, या एशियाई बुलबुल भी कहा जाता है, ठीक है। एशियाई काली बुलबुल या हिमालयी काली बुलबुल के नाम से जानते हैं। तो ये ध्यान रखना है कि बुलबुल की एक प्रजाति जो कि ब्लैक है, देखो आप यहाँ पे पिक्चर में भी आपको दिख रहा होगा कि ब्लैक कलर की बुलबुल है जो कि इस क्षेत्र में पाई जाती है। तो इस नेशनल पार्क में पाए जाने वाले इंपॉर्टेंट जो जानवर हैं जो आपको ध्यान रखना है, जहाँ से क्वेश्चन बन सकता है, और इसकी खासियत हम लोगों ने देखी थी। अब इसके बाद में हम लोग अगला नेशनल पार्क देखते हैं जो कि जम्मू कश्मीर के रीजन में है, जिसका नाम है किश्तवाड़ नेशनल पार्क, ठीक है, या किश्तवाड़ नेशनल पार्क। ये भी हाई एल्टीट्यूड पर स्थित है। एल्टीट्यूड का मतलब होता है उत्तुंगता, यानी ऊंचाई पर। तो एक ऊंचाई पर स्थित एक नेशनल पार्क है जो कि समुद्र तल से एक निश्चित ऊंचाई पर स्थित है। तो ये भी हाई एल्टीट्यूड नेशनल पार्क है, ये ध्यान रखना है आपको, किश्तवाड़ नेशनल पार्क।
जो कि जम्मू कश्मीर के रीजन में है। अब इसमें हम लोग देखते हैं कि इसकी जो खासियत है वो क्या क्या है, इसमें क्या खास बात है जो हमसे पूछा जा सकता है। तो आपको ध्यान रखना है कि इसको भी नेशनल पार्क उन्नीस सौ इक्यासी में बनाया गया, ठीक है। चार फरवरी उन्नीस सौ इक्यासी में इसको राष्ट्रीय उद्यान बनाया गया। और ये जो राष्ट्रीय उद्यान है ये एक नदी है जो कि चेनाब नदी की सहायक नदी है, जिसका नाम है मारवा नदी। ये जो मारवा नदी है, सॉरी, जो कि चेनाब नदी की सहायक नदी है, उसके किनारे पर स्थित एक नेशनल पार्क है, ये आपको ध्यान रखना है। और नदियों के नाम आप ध्यान रखो क्योंकि कई बार रिलेट करके क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि आपको चार नेशनल पार्क दे दिया गया और चार नदी दे दिया गया और बोला जाएगा कि मैच कराइए कौन सा नेशनल पार्क किस नदी के किनारे पर स्थित है, ठीक है। तो चेनाब की ट्रिब्यूटरी यानी एक सहायक नदी है जिसका नाम है मारवा नदी, उस नदी के किनारे पर यह नेशनल पार्क स्थित है। ये पॉइंट आपको ध्यान रखना है। ट्रिब्यूटरी को हिंदी में सहायक नदी कहते हैं। अब यहाँ पे ध्यान रखो कि इसको बेसिकली जो बनाया गया था वो snow leopard के लिए बनाया गया था। ये जो नेशनल पार्क है वो snow leopard के लिए बनाया गया था। तो यहाँ पे स्नो, जाहिर सी बात है कि यहाँ पे snow leopard पाए जाएंगे, ठीक। अब हमारे देश में सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा सात snow leopard जो है वो रिजर्व घोषित किए गए। उस सात snow leopard के रिजर्व में एक लेपर्ड, snow leopard रिजर्व जो है वो ये भी है किश्तवाड़। तो आपको ध्यान रखना है कि कई बार हमसे पूछा जाता है कि इनमें से कौन से टाइगर रिजर्व्स हैं, इनमें से कौन सा एलिफेंट रिजर्व है। तो आपको ध्यान रखना है कि सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा हमारे देश में सेवन लेपर्ड रिजर्व घोषित किए गए हैं, उनमें से एक लेपर्ड जो snow leopard रिजर्व है वो कौन सा है, किश्तवाड़ नेशनल पार्क, ठीक। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो कि किश्तवाड़ नेशनल पार्क से रिलेटेड है। उसके बाद में आप देखो यहाँ पे किश्तवाड़ नेशनल पार्क जो है इसमें कौन-कौन से जानवर पाए जाते हैं जो कि इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे ब्राउन बियर पाया जाता है यानी भूरा भालू भालू। उसके बाद में हिमालयन मस्क डियर पाई जाती है, hangul पाया जाता है, आइबेक्स पाया जाता है, ठीक है, वाइल्ड बोर पाया जाता है यानी जंगली सुअर पाया जाता है, ठीक। तो ये कुछ जानवर हैं जो इस क्षेत्र में पाए जाते हैं जो कि इंपॉर्टेंट है। इसको हम लोग देखेंगे अभी आगे इसी में कि कौन-कौन से जानवर हैं जो कि यहाँ पर पाए जाते हैं। यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट पॉइंट ये ध्यान रखना आपको कि जो hangul है या जो कश्मीरी स्टैग है वो माइग्रेट करके यहाँ पे चले आते हैं सर्दियों में, और कहाँ से आते हैं, दाचीगाम नेशनल पार्क से। तो जो दाचीगाम नेशनल पार्क है वहाँ पे बड़ी मात्रा में hangul पाए जाते हैं, बट वहाँ पे जब सर्दी ज़्यादा पड़ने लगती है तो वहाँ से माइग्रेट करके वो कहाँ पे चले जाते हैं, ये किश्तवाड़ नेशनल पार्क में। तो ये पॉइंट आपको ध्यान रखना है, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। उसके आगे हम लोग देखते हैं कि कौन-कौन से देखो यहाँ पे जानवर। ये है ब्राउन बियर जो कि हिमालयन रीजन में पाया जाता है या एशियन रीजन में पाया जाता है। ये brown bear Kishtwar national park में पाया जाता है, जो कि आईयूसीएन की लिस्ट में अगर आप देखो तो ये क्रिटिकली एंडेंजर्ड है।
ठीक है, यानी इसको बहुत ज़्यादा खतरा है, क्रिटिकली एंडेंजर्ड कैटेगरी में इसको शामिल किया गया है। तो ये ब्राउन बियर इस रीजन में पाया जाता है। तो हिमालय के रीजन में ब्राउन बियर भी ये ध्यान रखना है, हिमालय के रीजन में आपको ब्लैक बियर भी ध्यान रखना है, ठीक है। तो ये ब्राउन बियर, उसके बाद में हिमालयन मस्क डियर, ठीक, तो हिमालयन जो मस्क डियर है वो किस क्षेत्र में, यानी वाइल्ड जो है बीड मस्क, जिसको अभी हम लोगों ने देखा था, पहले भी देखा था अभी। तो ये जो मस्क डियर है ये, और इसको एंडेंजर्ड कैटेगरी में डाला गया है, ठीक, वो यहाँ भी पाई जाती है। उसके बाद में इंडियन मुंटाज, ठीक, ये एक हिरन की प्रजाति है और ये ध्यान रखना आपको कि ये इस जगह पे पाई जाती है, बट ये आईयूसीएन की लीस्ट कंसर्न लिस्ट में है, यानी ध्यान देने की आवश्यकता है, बट बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम अभी नहीं है, ठीक है। तो लेकिन अगर नहीं ध्यान दिया गया तो प्रॉब्लम हो जाएगी, तो इसलिए आपको ध्यान रखना है कि ये आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कहाँ पे पाई जाती है। उसके बाद में जो नेक्स्ट नेक्स्ट नेशनल पार्क हमारा है वो कौन सा है, काजीनाग नेशनल पार्क, ठीक है। काजीनाग नेशनल पार्क जो है वो पीओके रीजन में पड़ता है। इसको हम लोग को देखना है कि काजी नेशनल काजीनाग नेशनल पार्क से इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या क्या है, यहाँ से क्या क्या क्वेश्चन बनता है या क्या पूछा जा सकता है। और बेसिकली कई बार यहाँ पे कुछ किताबों में इसको इसका जिक्र नहीं करते हैं लोग, क्योंकि ये पीओके रीजन में है और इसको बनाने में बड़ा रोल पाकिस्तान का है, बट पीओके भारत का हिस्सा है, तो ऐसे कंडीशन में हमें इसको पढ़ना चाहिए, ठीक। पीओके जम्मू कश्मीर का हिस्सा है, जम्मू कश्मीर इंडिया का पार्ट है, तो अगर जो जम्मू कश्मीर का पार्ट होगा वो इंडिया का पार्ट होगा, इसका मतलब पीओके इंडिया का पार्ट है। तो वहाँ पे जो भी national parks वगैरह होंगे वो हमें जानना चाहिए, आज नहीं तो कल वो हमारे पास आएंगे, ठीक है। अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे आप देखो कि इसको काजीनाड भी कहा जाता है, ठीक है, इसको काजीनाड नेशनल पार्क भी कहा जाता है और ये काराकोरम रेंज के नॉर्दर्न पार्ट में स्थित है। और इसको बेसिकली पाकिस्तान ने उसकी एक वाइल्ड गोट है पाकिस्तान के रीजन में पाई जाती है जिसको मारखोर या मारखोर वाइल्ड गोट वाइल्ड गोट या जंगली बकरी के नाम से जानते हैं। तो ये पाकिस्तान की राष्ट्रीय पशु भी है, नेशनल एनिमल भी है। तो ऐसी कंडीशन में मारखोर जो वाइल्ड गोट गोट है इसको बचाने के लिए इस नेशनल पार्क को स्टैब्लिश किया गया था, ठीक। तो यहाँ पे आप देखो कि ये जो मारखोर गोल्ड है गोट है, ये एक इम्पोर्टेंट जंगली बकरी की प्रजाति है और इसकी जो खासियत आप देखो इसकी बहुत बड़ी बड़ी सींग है और ये स्क्रूड सींग है, यानी घुमावदार एक जो है सींग है और ये पाकिस्तान की राष्ट्रीय पशु भी है। तो आपको ध्यान रखना है कि पाकिस्तान की राष्ट्रीय पशु एक जंगली बकरी है। तो इसको हम लोग कहाँ, ये पाई जाती कहाँ पे, सेंट्रल एशिया में, काराकोरम रेंज में, हिमालय के रेंज में, काराकोरम के रेंज में पाई जाती है। और ये आईयूसीएन की लिस्ट में नियरली थ्रेटेंड की कंडीशन में है, ठीक है, यानी ये नियरली थ्रेटेंड कंडीशन में पाई जाती है, के लिस्ट में है आईयूसीएन में।
और इसको पाकिस्तान ने अपना राष्ट्रीय पशु घोषित कर रखा है, ठीक। इसकी खासियत क्या है? स्क्रू हॉर्न गोट है ये। इसकी जो आ, सींग है वो आप देखो जैसे स्क्रूड है, यानी घुमावदार है, और ये इंपॉर्टेंट है, ठीक। तो मार्खोर गोट आपसे पूछा जा सकता है कहाँ पाया, पाया जाता है, तो आपको ध्यान रखना है काराकोरम रेंज में पाया जाता है, और ये जिस नेशनल पार्क में पाया जाता है उस नेशनल पार्क का नाम भी आपको ध्यान रखना है। उसके बाद में अगला नेशनल पार्क है जिसको हम लोग बोलते हैं Salim Ali national park. Salim Ali एक व्यक्ति थे जो कि पक्षी वैज्ञानिक थे, ठीक है, ऑर्निथोलॉजिस्ट, ठीक। तो इन्हीं के नाम पे इस नेशनल पार्क का नाम रखा गया है, जो कि एक इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क है, ये पूछा जाता है एग्जामिनेशन में, और इसकी लोकेशन जम्मू एंड कश्मीर के रीजन में है। अब यहाँ पे देखते हैं कि इससे इंपॉर्टेंट क्या क्या पॉइंट है जो कि हमारे एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट है। आप देखो यहाँ पे इस नेशनल पार्क को सिटी फॉरेस्ट नेशनल पार्क भी कहा जाता है, यानी सलीम अली नेशनल पार्क का दूसरा नाम क्या है? सिटी फॉरेस्ट नेशनल पार्क। एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। कई बार होता है कि जो पॉपुलर नेम होता है उसके अलावा दूसरे नाम से पूछ लिया जाता है, तो आपसे एग्जामिनेशन में ये भी पूछा जा सकता है कि सिटी फॉरेस्ट नेशनल पार्क कहाँ पर स्थित है। तो सिटी फॉरेस्ट नेशनल पार्क बहुत कम लोग जानते होंगे, सलीम अली नेशनल पार्क ज़्यादा पॉपुलर है। तो आपको ध्यान रखना है कि ये वही नेशनल पार्क है जिसको हम लोग सलीम अली नेशनल पार्क भी कहते हैं। तो city forest national park is also known as the Salim Ali national park and which is located in the Srinagar. Okay, तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना है कि श्रीनगर के पास में ये स्थित है और ये जो है 1986 में इसको नेशनल पार्क के रूप में घोषित किया गया, यानी 1986 में इसको नेशनल पार्क के रूप में घोषित किया गया। और यहाँ पर भी कौन कौन से जानवर पाए जाते हैं, जैसे hangul पाया जाता है, मस्क डियर पाई जाती है, हिमालयन ब्लैक बियर पाया जाता है, लेपर्ड पाया जाता है, हिमालयन सिरोज पाए जाते हैं। तो ऑलमोस्ट इन सभी जानवरों का आपने पिक्चर पहले से देखा इसमें वीडियो में पहले, तो वही सारे जानवर इस क्षेत्र में भी पाए जाते हैं, जो कि एक इंपॉर्टेंट रीजन है, यानी एक इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क है। अब उसके बाद में जम्मू कश्मीर के रीजन में एक दूसरा जो नेशनल पार्क है जो कि बहुत छोटा है, साइज में छोटा है, बट एक इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये हैबिटेट प्रोवाइड करवाता है, इसको हम लोग बोलते हैं ओवेरा नेशनल पार्क। और इसको बायोस्फीयर रिजर्व में भी देखेंगे। ओवेरा नेशनल पार्क जिसकी एरिया बहुत कम है बट एक इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क है, नाम आपको ध्यान रखना है। तो ओवेरा अरु बायोस्फीयर रिजर्व भी कहते हैं इसको, यानी इसको हम लोग ओवेरा अरु बायोस्फीयर रिजर्व के कैटेगरी में भी डाला गया है। और ये बहुत सारे एंडेंजर्ड स्पीसीज को हैबिटेट प्रोवाइड करता है, यानी बहुत सारे जो कि संकट में जीव हैं उनको आवास प्रोवाइड करता है। जिसमें यहाँ पर भी आप देखो कि जानवरों में कौन कौन से, जैसे hangul है, मस्क डियर है, ब्राउन बियर है, ठीक है, लेपर्ड है, कोकलाज है, मोनल एंड स्नोकॉक, ये सारे जो जानवर हैं इनको ये इंपॉर्टेंट हैबिटेट प्रोवाइड करता है। तो इस नेशनल पार्क से ये चांसेस कम है आने के कि कौन से जानवर पाए जाएंगे, ये चांस है कि ये नेशनल पार्क है कहाँ पे, ठीक है, क्योंकि बहुत ज़्यादा पॉपुलर नेशनल पार्क नहीं है। तो ऐसे कंडीशन में आपको ध्यान रखना है कि ये भी श्रीनगर के पास में है, लगभग जो है वो 76 किलोमीटर दूर है श्रीनगर से, ठीक है, इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क है।
तो हम लोगों ने जम्मू कश्मीर के जितने भी इंपॉर्टेंट national parks हैं जो कि एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट हैं, और इतने ही नेशनल पार्क जम्मू कश्मीर में हैं जो हमें पढ़ने हैं। इन national parks को आपको ऐसे पढ़ना है, फिर हम लोग ऐसे करके एक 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 स्टेट का नेशनल पार्क कवर करेंगे और उसको आपको बार-बार देखते रहना है, जिससे आपको एक एक स्टेट का नेशनल पार्क कवर हो जाए और कॉन्सेप्ट आपका क्लियर होना चाहिए कॉन्सेप्चुअली। यानी अब अगर इस वीडियो को देखने के बाद में आपके दिमाग में इतना तो आइडिया हो गया होगा कि brown bear, black bear, hangul, musk deer, इन सब का रिलेशन कहाँ से है, हिमालयन रीजन से या जम्मू कश्मीर के रीजन से, ठीक है। तो अगर आपको नहीं भी याद रहता है बट आप क्वेश्चन वहाँ पे हैंडल कर ले जाओगे, ओके, ठीक। तो इस तरीके से हम लोग को इस टॉपिक को कवर करना है। Okay, thank you.